Hello dear student, this is Sandeep. तो यार आज आप सभी का पाँच बजे यहाँ पे CSAB की तरफ से आप लोगों का सीट मैट्रिक्स निकलने वाला था। तो अभी बज रहे छः दस, अभी तक CSAB ने कोई यहाँ पे सीट मैट्रिक्स नहीं निकाला। जो जो सीट अवेलेबल होंगे स्पॉट राउंड के लिए वो यहाँ पे अभी तक नहीं निकला। तो जब निकलेगा आप लोग देख लेना। लेकिन आप लोगों को चॉइस फिल कैसे करना चाहिए स्पॉट राउंड के लिए, इसके बारे में थोड़ा बहुत अभी इसमें डिस्कस करेंगे। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे पूछ रहे थे कि भैया अपना जो एक मतलब ऑर्डर बना दो, कैसे हम लोग को अप्लाई करना है नहीं करना है। तो भाई देखो यहाँ पे हज़ारों बंदे हैं, हज़ारों बंदों का हज़ारों यहाँ पे चॉइसेस होगा, ऑर्डर डिफरेंट होगा, तो हर एक के लिए यहाँ पे ऑर्डर सेम रहेगा वो तो बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को कुछ कंडीशन दे मतलब बता सकता हूँ कि जिससे आप लोगों को फिल करने में आसानी हो। तो यहाँ पे एक बात समझो, जिनका एक लाख से ऊपर भी रैंक चला गया तो आप लोग भी यहाँ पे अदर स्टेट के लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आप लोग को हायर ब्रांच मतलब हायर एनआईटी तो ऑब्वियसली नहीं मिलेंगे। लोअर एनआईटी के लिए ट्राई कर सकते हो, लोअर ट्रिपल आईटी के लिए आप लोग ट्राई कर सकते हो, लेकिन आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो अस्सी हज़ार रैंक है, एक लाख रैंक है, जनरल की बात कर रहा हूँ, ठीक है, एक लाख बीस हज़ार है, तो आप लोगों को भी चांसेस है अदर स्टेट में मिलने का। और अगर मान लो आप लोग को टॉप के एन आई टीज़ चाहिए, मतलब टॉप के सात आठ नौ एन आई टीज़ जिसमें बोल रहा हूँ मैं, अगर उन लोगों को चाहिए तो आप लोग अगर बीस हज़ार से चालीस हज़ार के रैंक पे बीच में है, अगर आप लोग ब्रांच कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो तो आप लोग को वो मतलब एन आई टीज़ भी मिल सकते हैं। और क्या पता है आप लोग को अच्छे एन आई टीज़ भी मतलब अच्छे एन आई टी का अच्छे ब्रांच भी मिल जाए, तो कोई यहाँ पे गारंटी नहीं है। लेकिन आप लोग कैसे चॉइस फिल करोगे उसके ऊपर डिपेंड करेगा आप लोगों को क्या ब्रांच मिलेगा। तो यहाँ पे हर एक कॉलेज का क्या प्रीवियस ईयर क्लोजिंग रैंक था वो यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करूँगा, क्योंकि देखो आप लोगों को हमारे CSAB के साइट में भी मिल जाएगा और डिफरेंट वीडियो से उसमें भी मिल जाएगा, और आप लोगों ने बहुत बार देख भी चुके होंगे, मेरे को मतलब लगता है आप लोग देख भी चुके होंगे, तो आप लोगों को पता ही होगा क्या क्लोजिंग रैंक था। लेकिन हर साल सेम क्लोजिंग रैंक होता है हर एक कॉलेज का, ऐसा भी ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे अप डाउन फ्लक्चुएट ये सब हो सकता है, तो पूरा पूरा रिलाई मत कीजिए कि इस कॉलेज में मेरे को मिल जाएगा, ये मेरा रैंक है तो मैं इसमें अप्लाई कर देता हूँ और बाकी मैं नहीं करता हूँ, ऐसा आप लोग मत कीजिएगा। और दूसरी बात ये है, यहाँ पे आप लोगों को बैकग्राउंड में गाना सुनाई दे रहा होगा, कोई आवाज़ सुनाई दे रहा होगा, तो इसके लिए मतलब कंसिडर कर लीजिए थोड़ा, क्योंकि अभी देखो दिवाली चल रहा है, अभी तो पूजा वूजा हो रहा है हर एक साइड में, तो मतलब गाना बज रहा है, कुछ भी हो रहा है तो हो, होगा इस वीडियो में। तो यहाँ पे देखो अभी पहले तो डिस्कस करेंगे जिन बंदों को यहाँ पे josaa में कोई भी सीट यहाँ पे नहीं मिला। दूसरी बात यह है, यहाँ पे इसको स्टार्ट करने से पहले बोल देता हूँ कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे यहाँ पे जो मैंने बोला उससे एग्री ना हो, लेकिन जो यहाँ पे जो जितने भी स्टूडेंट है ना, हर एक को ध्यान में रखते हुए ये वाला मैं बता रहा हूँ। तो आप लोग अगर ना हो तो आप लोग यहाँ पे कमेंट में बता सकते हो, डिसलाइक भी कर सकते हो, ऑब्वियसली करोगे डिसलाइक, क्योंकि आप लोगों का जैसे प्रेफरेंस होगा मेरा ऐसा ना भी हो सकता है, तो इसके लिए मैं पहले ही बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे सुन लो कि josaa में जिनको एक भी सीट नहीं मिला, लेकिन उन लोगों को किसी भी हालत में इस साल बर्बाद नहीं करना, उन लोगों को एक सीट चाहिए, तो उनके लिए मैं बता रहा हूँ। तो उनके लिए देखो, अगर आप लोगों को सिर्फ एनआईटी में ही आप लोगों को दिलचस्पी है, दिलचस्पी ठीक है, दिलचस्पी है, तो आप लोग क्या कीजिएगा, जितने भी यहाँ पे पहले आप लोग क्या कीजिएगा, NIRF ranking में चले जाइएगा। इस साल का NIRF का लेटेस्ट रैंकिंग आप लोगों को दिया होगा, मतलब लिंक में मैं दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप लोग चेक कर सकते हो। तो NIRF ranking ऐसे होता है कि टॉप हंड्रेड कॉलेज का आप लोग को उसमें रैंकिंग मिल जाएगा।
तो वहाँ पे आई आई टीज़ भी होंगे, ट्रिपल आई टीज़ भी होंगे, डिफरेंट जो प्राइवेट कॉलेजेस है उसमें भी उस, वो भी होगा, फिर उसके बाद एन आई टी भी होगा। तो अगर आप लोगों को सिर्फ एन आई टी फिलअप करना है तो ऐसे आप लोग सिर्फ मतलब उसको मतलब छान लीजिएगा कि हाँ ये सब मेरा टॉप टेन एन आई टी से या टॉप फिफ्टीन एन आई टी से, ऐसे आप लोग ले लीजिएगा। या मान लो अगर आप लोग पूरा यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो तो top triple I Ts, G F T I, N I T से ना सबको एक साथ आप लोग लगा दीजिए। बात समझ में आ गया। तो यहाँ पे आप लोग अगर यहाँ पे एक लिस्ट प्रिपेयर कर लीजिए, उसके बाद जो अपना अवेलेबल Seat Matrix आएगा ना वहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा पहला जो अपना जो पहला जो एन आई टी थ्री है उसमें कौन से कौन से सीट अवेलेबल है। तो जो अवेलेबल है उसको आप लोग फिलअप करते जाइए। मान लो यहाँ पे तीन ब्रांचेस अवेलेबल है तो टॉप ब्रांचेस कौन सा है, अगर मान लो सी एस सी है तो पहले सी एस सी दीजिए, फिर उसके बाद दूसरा मान लो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल हो तो इलेक्ट्रिकल दीजिए, देन अपना लोअर ब्रांच अगर यहाँ पे प्रोडक्शन होगा तो प्रोडक्शन दे दीजिए। तो ऐसे आप लोग टॉप एन आई टी से बॉटम एन आई टी तक आप लोग फिलअप करते चले आइए। और अगर मान लो यहाँ पे सभी एन आई टी को N I T, triple I T, G F T I fill up करना है तो आप लोग टॉप से पकड़िए, मतलब जो भी अपना टॉप में है वो ले लीजिए और उसका ब्रांच फिलअप कीजिए, देन नेक्स्ट एन आई टी या नेक्स्ट ट्रिपल आई टी जो भी हो उसका भी फिलअप कीजिए, देन नेक्स्ट में आइए फिलअप कीजिए, नेक्स्ट में आइए फिलअप कीजिए। तो उतना वह दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी ये मत पूछ देना कि भैया कमेंट में आके ये मत पूछना कि भैया यहाँ पे प्लीज़ बता दीजिए टॉप टेन एन आई टी कौन से है, प्लीज़ बता दीजिए टॉप टेन ट्रिपल आई टीज कौन से है, प्लीज़ बता दीजिए ये कौन है। तो भैया एक बात सुनो, आप लोगों को अगर पेड काउंसलिंग करवाना है, बहुत सारे आप लोग यूट्यूबर है, साइट्स है, वहाँ पे आप पेड काउंसलिंग करवाते हैं, कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है आप लोगों को पेड काउंसलिंग करने की और किसी से पूछने भी ज़रूरत नहीं है। आप लोग क्या करना है, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना है। आप लोग को NIRF Ranking में दे दे रहा हूँ लिंक में, सिर्फ आप लोगों को जाना है और पेज में लिखना है, अच्छा ये टॉप में है, वो सेकंड में है, ये थर्ड में है, उसका क्या क्या ब्रांचेस ऑर्डर में है, आप लोगों को पता ही होगा कौन सा टॉप ऑर्डर के ब्रांचेस होते हैं, C S C, triple E, फिर उसके बाद इलेक्ट्रिकल, देन अपना ई सी आता है, ई आई आता है, ऐसे आप लोगों को पता है टॉप के क्या ब्रांचेस होते हैं। तो आप लोग ऐसे ही खुद से यहाँ पे ऑर्डर निकाल सकते हैं। तो भाई यहाँ पे किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है आप लोग के भाई तूने क्या फिलअप किया, तूने क्या फिलअप किया, खुद से सोचो, डिसाइड करो, देन अपना चॉइस फिल स्टार्ट करो। लेकिन पहले तो है NIRF Ranking निकाल के एक लिस्ट बना लो जिस कॉलेज में आप लोगों को जाना है। यहाँ पे भी कुछ बच्चों का ऐसा भी दिक्कत होता है कि सिर्फ एन आई टी में मुझे जाना है क्योंकि इसमें फ़ी वेवर होता है, रेमिशन होता है, तो उसमें थोड़ा फ़ी कम लगेगा, इसमें ज़्यादा लगेगा। तो अगर ये दिक्कत है तो आप लोग ऑब्वियसली एन आई टी में जाओ, ट्रिपल आई टी, जी एफ टी आई इसमें मत जाओ। और ये सब वाला कोई प्रॉब्लम ही नहीं है आप लोगों का, तो आप लोग यहाँ पे किसी में भी और NIRF Ranking देख के इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो ये मैंने बात कर लिया जिनका किसी में भी josaa में नहीं हुआ। अभी बात कर रहे थे जिन लोगों का josaa में तो हुआ, लोअर एन आई टी में हुआ, लेकिन हायर मतलब हायर जो ब्रांचेस है उसमें हुआ, जैसे सी एस सी, इलेक्ट्रिकल, ई सी, इस ब्रांच में आप लोगों का हो गया। तो आप लोगों को ऑब्वियसली चाहिए होगा उससे ऊपर के जो एन आई टी से, जो NIRF Ranking के हिसाब से या ट्रिपल आई टी जो भी हो उसके हिसाब से आप लोग को उन कॉलेजेस में चाहिए होगा। तो ऑब्वियसली बात है आप लोग उस कॉलेज में अप्लाई कर सकते हो। तो सेम आप लोग मतलब ऑर्डर बनाना होगा उस कॉलेज के ऊपर कौन से कौन से N I Ts, triple I Ts है जिसको आप लोग इस लिस्ट में लाना चाहोगे। तो एक लिस्ट बना लो।
अभी यहाँ पे प्रेफरेंस आ जाता है कि आप लोगों को क्या टॉप ब्रांचेस से चाहिए या आप लोग लोअर ब्रांचेस में भी खुश हो। जैसे कि मान लो लोअर एनआईटी में तो आप लोग को हायर ब्रांच मिला, जैसे सीएससी मिल गया, तो आप लोग चाहते हो जो अपना आगे का भी एनआईटी है उसमें भी आप लोगों को सीएससी चाहिए, दूसरा ब्रांच आप लोगों को नहीं चाहिए। तो ऑब्वियस सी बात है, एक लिस्ट बनाओगे आप लोग NIRF Ranking के हिसाब से, उसमें आप लोग सीएससी सीएससी डालते रहो। अगर आप लोग यहाँ पे खुश हो कि टॉप के एनआईटीज में अगर आप मेरे को लोअर ब्रांचेस भी मिल जाए तो मैं खुश हूँ, तो ऑब्वियस सी बात है आप लोग को सीएससी तो ऐसे डालना है, ऑर्डर प्रेफरेंस दो और बाद में जो भी यहाँ पे इसका कॉलेज का जो जो अवेलेबल होता है उन सबको आप लोग फिलअप करो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक सजेशन देना चाहता हूँ, अगर हायर एनआईटीज में अगर आप लोग लोअर ब्रांच भी मिल जाना तो भी आप लोग ले सकते हो, क्योंकि उसमें देखो चांसेस या स्कोप ज़्यादा होता है प्लेसमेंट का। और आप लोगों को पता ही है, मतलब जो हायर एनआईटीज होता है उसमें तो भाई अच्छे अच्छे कंपनियाँ आती है और कंपनीज का पैकेज भी अच्छा होता है, तो लोअर ब्रांच के लिए भी आप लोगों का बेनिफिशियल रहेगा। तो आप लोग जा सकते हो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है। नहीं तो आप लोग सीएससी देना चाहते हो सब में सीएससी दो, या मान लो टॉप ऑर्डर के यहाँ पे फिलअप करना चाहते हो तो सीएससी ईसीए ऐसे देके आप लोग जो NIRF Ranking के हिसाब से आप लोग यहाँ पे अपना लिस्ट बना सकते हो। अभी यहाँ पे देखो जिनका जो लोअर एनआईटी में लोअर ब्रांच आ गया तो वही आप लोग को सेम यहाँ पे ऑर्डर फॉलो करना है, लेकिन जिस कॉलेज में भी आप लोग को मिला ना उसका हायर ब्रांच भी आप लोग को देना है। जैसे मान लो किसी का एनआईटी सिक्किम मिल गया, उसमें लोअर ब्रांच मिल गया, जैसे बायोटेक्नोलॉजी जो भी हो यहाँ पे ब्रांच मिल गया, पता नहीं बायोटेक्नोलॉजी है कि नहीं सिक्किम में मेरे को, लेकिन यहाँ पे अगर मान लो यहाँ पे मिल गया तो आप लोग उसमें भी C S C, C S F भी यहाँ पे अप्लाई करो। पहले तो वो अप्लाई कर दिया ना, यहाँ पे ऑर्डर बना लिया, फिर उसके बाद एंड में आप लोग अपना कॉलेज का देख के यहाँ पे ऑर्डर यहाँ पे बना लो। तो अभी मैं यहाँ पे क्यों बोल रहा हूँ कि आप लोग का जो ब्रांच है उससे ऊपर यहाँ पे डालना है, ऑब्वियस सी बात है अगर आप लोग यहाँ पे आगे का ब्रांच मिल जाए तो अच्छी बात है ना, आप लोग यहाँ से उसका मतलब शिफ्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोग का मान लो लोअर ब्रांच यहाँ पे दे दिया किसी लोअर एनआईटी में और वो मिल गया तो ऑब्वियसली प्रीवियस जो सीट है josaa का वो आप लोग क्लेम नहीं कर सकते हो। इसलिए आप लोगों को मैं बोल रहा हूँ जो भी आप लोगों को ब्रांच मिला, जिस भी कॉलेज में आप लोगों को जो भी ब्रांच मिला उससे ऊपर आप लोगों को यहाँ पे चॉइस फिल करना है। अभी डिस्कस कर लेंगे उन बंदों के बारे में जिनको हायर एनआईटी तो मिले लेकिन उसका लोअर ब्रांच मिला। तो आप लोग के लिए यहाँ पे डिसाइड करना है कि आप लोग यहाँ पे लोअर एनआईटी में जाके भी यहाँ पे सीएससी ले सकते हो कि नहीं ले सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे प्रेफर करूंगा, अगर आप लोग यहाँ पे मान लो सिक्स या सेवन पोजीशन का कोई एनआईटी मिला, उसका लोअर ब्रांच मिला, तो आप लोग उसके नीचे तीन या चार पोजीशन नीचे जा सकते हो, नीचे के एनआईटी में आप लोग जा सकते हो, उसमें आप लोग सीएससी सी जो हायर ब्रांचेस है उसमें आप लोग यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोग यहाँ पे नीचे एनआईटी का भी हायर ब्रांच प्रेफर करते हो तो आप लोग ऑर्डर ऐसे ही रखना है, जो आप लोग के ऊपर जो एनआईटी है, जो छः एनआईटी थे ऊपर के, उसमें भी आप लोगों को फिलअप करना है। Then आप लोग का खुद के कॉलेज का एनआईटी भी आप लोगों को हायर ब्रांच का फिलअप करना है। Then अपना नीचे भी यहाँ पे थर्ड या फोर्थ पोजीशन तक आप लोग जा सकते हो। जैसे सेवन्थ का मैंने बोला था तो एलेवेंथ तक आप लोग यहाँ पे जा सकते हो, उसका सी एस सी ई सी आप लोग यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। तो ऑब्वियसली आप लोग हायर ब्रांच यहाँ पे चूज कर सकते हो। अगर आप लोग का यहाँ पे मन है कि मेरे को और भी हायर एनआईटी में जाना है और लोअर ब्रांच मिले तो भी चल देगा, तो आप लोग क्या करना, ऑब्वियसली अगर आप लोग हायर ब्रांच का प्रेफर मतलब हायर एनआईटी का प्रेफर कर रहे हो तो उसका जो लोअर ब्रांच है उसको भी आप लोग फिलअप में डाल दो, मतलब choice Filling में डाल दो, और अपना उसके नीचे जो सी एस सी है, जो लोअर एन आई टी के सी एस सी से, उसमें भी आप लोग यहाँ पे दे सकते हो। तो अभी यहाँ पे उन बंदों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं उन जिन लोगों को यहाँ पे हायर एन आई टी का हायर ब्रांच मिल गया लेकिन सी एस नहीं मिला, I T नहीं मिला, तो वो ऑब्वियसली इतने समझदार तो है ही, अपने कॉलेज में यहाँ पे सी एस और I T apply करेंगे। तो अगर आप लोग नीचे भी यहाँ पे मतलब कंफर्टेबल हो कि नीचे जाएंगे और सी एस मिल जाए तो अच्छी बात है, तो एक या दो कॉलेज यहाँ पे शिफ्ट होना नीचे की तरफ, ज़्यादा नहीं होना, ठीक है, सी एस के लिए सिर्फ, बाकी ब्रांच के लिए ऑब्वियसली आप लोग नहीं होगे क्योंकि वो ब्रांच आप लोगों को यहाँ पे मिल गया है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे ऐसा कर सकते हो। तो ये थोड़ा बहुत मैंने यहाँ पे सजेशन दे दिया है। ऑब्वियसली बात है यहाँ पे टोटल यहाँ पे सजेशन जो मैंने दिया है वो एप्लीकेबल हो, होगा हर एक के लिए है, ऐसा तो नहीं है। किसी किसी का ऐसा भी कंडीशन हो सकता है कि उनको होम स्टेट में रहना है तो ऑब्वियसली वो होम स्टेट में अप्लाई करेंगे। किसी किसी का मान लो जैसे नॉर्थ ईस्ट के बच्चे जो है वो साउथ में जाके यहाँ पे मतलब अच्छे से रह नहीं पाएंगे क्योंकि उनका खाना अलग होता है, ठीक है। सिमिलरली साउथ के बच्चे जो है यहाँ पे नॉर्थ में आके मतलब अच्छे से नहीं रह पाएंगे, मतलब नॉर्थ ईस्ट में, तो उनका खाना टोटल डिफरेंट होता है। तो ऐसा भी यहाँ पे मतलब जो इंटरनल जो कंडीशन है ना वो लग सकता है। तो उसके भी, उसमें भी आप लोग यहाँ पे कंसिडर कीजिएगा कि मेरे को NIRF Ranking के हिसाब से तो बढ़ना है, लेकिन उस कॉलेज में मेरे को अगर होगा भी तो मेरे को जाने का कोई मतलब नहीं है, या मेरे घर से बहुत ही ज़्यादा दूर है, ठीक है, तो उसमें भी आप लोग ओबियसली अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो ऐसे आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा। तो ये यहाँ पे डिस्कस करना था। और अगर आप लोगों का फर्दर डाउट हो, कोई सा भी डाउट हो, तो आप लोग यहाँ पे इंस्टा में मैसेज कर सकते हो, कमेंट में भी बता सकते हो। तो ऑब्वियसली आप लोग को पता है जिन बंदों ने यहाँ पे मैसेज किया है इंस्टा में, मैं हर एक का रिप्लाई यहाँ पे करता हूँ। एक दो का शायद यहाँ पे छूट जाता है या नीचे चला जाता है जो दिखाई नहीं देता है मेरे को, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग यहाँ पे पूछ सकते हो सजेशन के बारे में, लेकिन आप लोग ऐसा मत पूछ लेना कि भैया यहाँ पे मेरा टॉप जो टेन चॉइस फिल है उसका बना दो, ऑर्डर बना दो, मेरा रैंक कितना है ये बना दो, ऐसा मत पूछना भाई, ठीक है। जो मैंने को बोलना था मैंने इस वीडियो में बोल दिया। और अगर कुछ यहाँ पे आप लोगों को सजेशन देना होगा, आप लोगों का कमेंट ऐसा आता है जो ज़्यादातर आप लोग कमेंट कर रहे हो, तो मेरे को लगता है अगर ये इंपॉर्टेंट है तो मैं दूसरा एक वीडियो बना दूंगा। तो I hope आप सभी को वीडियो थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल लगा है। अगर अच्छा लगा है वीडियो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पे नए आए हो तो क्या करना है, सब्सक्राइब कर देना है। और वीडियो पसंद नहीं आता हो आप लोग डिसलाइक भी कर सकते हो, लेकिन डिसलाइक क्यों किया हो आप लोगों को रीज़न ज़रूर बताना है, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।